तो मार्केट के अंदर अगर आप देख रहे हैं तो बाज़ार के अंदर दोनों तरह का डाइवर्जेंस है। आपको bank nifty वीक दिख रहा होगा, nifty हल्का सा स्ट्रॉन्ग दिख रहा होगा। nifty ने हालांकि साढ़े पाँच सौ, साढ़े छः सौ की रेंज को भी पार नहीं किया, अभी भी वो वहीं रुका हुआ है। लेकिन bank nifty ने आज अड़तालीस हज़ार फाइनली ब्रेक कर दिया। वजह आपको बता देता हूँ, कोई भी बैंक ऐसा नहीं है जो आज bank nifty को सपोर्ट कर रहा है। बारह के बारह शेयरों में आज आपको गिरावट दिख रही होगी। तो ये एक तो ये पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है, बीस दिन की एवरेज पार नहीं हुई थी bank nifty की, वो उसका मौका मिला, ट्रेडर्स ने उसको ही बेस बनाया और शॉर्ट कर दिया, तो शॉर्ट हो गया। तो बाज़ार आज देखो आप नीचे आया, लेकिन एक अटैम्प्ट ली थी इसने, वापस वो फेल होती हुई दिख रही है। लेकिन अभी भी मेरे को ऐसा लगता है कि डाटा के बेसिस पर ठीक है आपकी शॉर्टिंग हुई है, लेकिन ये शॉर्ट कवरिंग तभी आएगी कम से कम दो चार बड़े बैंक सामने निकल के आएँ। आज सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है ना वो बैंक का में एच डी एफ सी की नहीं है, वो ICICI Bank की है। आपको अगर दिखाऊं मैं, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आज ICICI Bank से, सौ पॉइंट तो सिर्फ उसी के नाम पे है, दूसरा एच डी एफ सी, तीसरा एस बी आई और चौथा फिर फेडरल ए यू वगैरह है। आज आप देखोगे हमने एक बात आपके सामने बोली थी कि बहुत दिन तक इनका डाइवर्जेंस नहीं चलेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि सरकारी बैंक चलते रहे, निजी ना चले, या निजी चले सरकारी ना चले। समय ऐसा आएगा जब दोनों को एक साथ चलना होगा। आज एक साथ तो चल रहे हैं लेकिन वो गिरावट की तरफ चल रहे हैं, इसलिए आपको bank nifty के अंदर गिरावट है। ये रिवर्सल भी हो सकता है, ये एक साथ सभी शेयर तेज़ भी हो सकते हैं। तो उस दिन आपको बड़ा तो ऐसे देखेंगे जब nifty नहीं चल रहा होगा तो bank nifty बहुत अच्छा चल रहा होगा, बट आप उसके लिए प्रिपेयर रहिएगा। आज है बुधवार, बृहस्पतिवार, तो बृहस्पति बुधवार माफ़ कीजिए, तो बुधवार के चलते आज आपको bank nifty की वीकली एक्सपायरी भी है, तो प्रीमियम्स वगैरह चेक करके रखना भाई। जो भी आप ऑप्शंस के अंदर ट्रेड कर रहे हैं कृपा करके सावधान रहें। ये एक तरफा ड्रैग भी कर सकता है और पुल बैक भी बहुत स्ट्रॉन्ग दे सकता है, तो बी अवेयर, सावधान। आज bank nifty में काम करने वाले लोग थोड़ा सावधान रहें। आगे बढ़े, Report Card आपको दिखाते हैं प्रशांत सावंत का। कल के हमारे मेहमान थे और आज के हमारे मेहमान हैं अवनि भट्ट। उनसे जरा करेंगे बातचीत। उन पे वर्कलोड बहुत ज़्यादा है लेकिन फिर भी उन्होंने हमारे लिए समय निकाला, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much Avani. आज आपसे हम nifty bank nifty के बारे में पता करेंगे, कुछ एक stocks और अगर ऑप्शंस होंगे तो वो भी हम आपसे जानेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much हमारे लिए टाइम निकालने के लिए। हम nifty bank nifty का डाटा, कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके सामने रखें, उससे पहले प्रशांत सावंत का Report Card. प्रशांत सावंत बता रहे हैं कि सिप्ला के अंदर हमने कल एक ट्रेड दिया था तो दो परसेंट का गेन वहाँ से आया। A B F R L दो परसेंट, एम सी एक्स बेचने की रिकमेंडेशन थी दो परसेंट, दो और दो और दो, छः परसेंट का गेन है। आपने उल्टे सौदे पकड़े, जैसा भी किया सब हटा दो, छः परसेंट में से सिर्फ एक से डेढ़ परसेंट जोड़ लो, साढ़े चार परसेंट माफ़, डिस्काउंट, सब्सिडी, जैसा मर्जी समझ लो आप। ठीक है जी, एक से डेढ़ परसेंट आ गया, काम हो गया आपका। ऐसी आज की लिस्ट भी बनाना आप। अवनी भट्ट आपको बताएंगे बढ़िया बढ़िया से आज के ट्रेड, आप उसको भी याद रखना। और ध्यान रखिए ये इंडेक्स का बाज़ार नहीं है, ये stocks का बाज़ार है। इंडेक्स तो कुछ नहीं कर रहा। आप पिछले तीन दिन से चेक कर रहे होंगे या दो दिन से चेक कर रहे होंगे, मार्केट वही पाँच सौ छः सौ में फंस गया है। nifty अगर अड़तालीस हज़ार का सौ दो सौ पॉइंट ऊपर दो सौ पॉइंट नीचे ही चल रहा है bank nifty, तीन दिन हो गए।
तो तीन दिन से इंडाइसिस में अगर पैसा नहीं बन रहा बट stocks में बहुत बढ़िया बढ़िया रिटर्न आए हैं, तो stocks में आप ध्यान देना। आज भी आप देखो बिल्डअप कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, ओपन इंटरेस्ट कितना एक परसेंट का भी नहीं आया हुआ। हाँ, bank nifty में है सात परसेंट का, ये शॉर्टिंग का बना हुआ है, ये कवरिंग पे भी आ सकता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ bank nifty के अंदर बी अवेयर, सावधान। एक तो आज वीकली एक्सपायरी है और सात परसेंट का हुआ है। अगर आप दोनों को दिखा सकते हो इसी तरह की प्लेट को, nifty का भी दिखाना और bank nifty का दिखाना, आपको साफ पता लग जाएगा मैं क्यों ऐसा कह रहा हूँ कि bank nifty के अंदर थोड़ी सावधानी बरतना आज, दोनों तरफ के लोग बरतना। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ तेज़ी वालों को बोल रहा हूँ, मैं मंदी वालों को भी बोल रहा हूँ। अगर मंदी वालों ने भी शॉर्ट किया हुआ है ना तो ध्यान रखना, बहुत ज़ोर का पुल बैक मार सकता है, और अगर डिप पे आया तो आज बहुत ज़ोर से गिरा भी सकता है वापस से ये। तो बी अवेयर, थोड़ा सावधान। nifty के अंदर कुछ नहीं हो रहा, एक परसेंट का नहीं, bank nifty के अंदर सात परसेंट का बिल्डअप है, प्राइस एक्शन हो चुका है, ठीक है। तो थोड़ा बी अवेयर, थोड़ा सावधानी के साथ आज ट्रेड करने की ज़रूरत है, और कुछ भी नहीं है। आगे बढ़े, एक बार जरा एडवांस डिक्लाइन रेशो और दिखा सकते हो स्क्रीन पर, बाजार बटा हुआ कैसे है एक बार जरा वो भी चेक कर लें। ऑलरेडी मैं आपको बता ही चुका हूँ कि bank nifty का एक भी शेयर ऐसा नहीं है जो चल रहा है। एडवांस डिक्लाइन के हिसाब से जो मेरे पास डाटा है उसमें अगर मैं चेक करता हूँ तो मेरे को लग रहा है कि करीब इक्यावन शेयर ये हैं और तीस शेयर वो हैं, तो करीब यस, तो पचास और तीस अस्सी शेयर बनते हैं, अस्सी इक्यासी शेयर आपको बढ़कर दिख रहे हैं, नाइन्टी एट शेयर्स के अंदर नुकसान है। तो थोड़ा बटा हुआ है, एक तरफा नहीं है, अभी थोड़ी कश्मकश की लड़ाई चल रही है। जो नंबर पहले 120 लाएगा वही मार्केट को ड्रैग कर जाएगा, चाहे वो डिक्लाइंस के 120 हैं चाहे एडवांसेस के 120 आए। जो 120 नंबर ले आएगा एडवांस डिक्लाइन में वो काम कर जाएगा। india vix टूट गया, आज सुबह दो परसेंट ऊपर था, india vix टूटा हुआ है, तो india vix ने डर कम किया, यहाँ पे आके फेजेस में कम करेगा। ये इलेक्शंस की वोटिंग वाले दिन या उससे बाद में चलता है, उसके बाद धीरे धीरे करके रोकेगा। 25 का india vix डिस्काउंटेड है मार्केट के अंदर, 25 आ भी सकता है और आएगा भी, मेरे को ऐसा लगता है हंड्रेड परसेंट आएगा, और आप 25 तक का डरना नहीं, ठीक जी। आगे बढ़े, अब जरा अवनी भट्ट से समझ लेते हैं इंडाइसिस पे उनकी टेक क्या, उनका कॉल क्या, दोनों के लिए बताएंगे अवनी आपको कि जिनके पास पोजीशंस हैं वो और जिनके पास नहीं है वो। अवनी बहुत शुक्रिया। पहले nifty से करते हैं शुरुआत। मैं एक आपको एक लाइन खींच देता हूँ। मान लीजिए किसी के पास चार सौ, दो, बाईस हज़ार दो सौ, बाईस हज़ार तीन सौ, बाईस हज़ार चार सौ की nifty प्लस है। I repeat, बाईस हज़ार दो सौ, बाईस हज़ार तीन सौ, बाईस हज़ार चार सौ की जिनका nifty प्लस है, एक तो वो क्या करें, दूसरा जिनके पास कोई ट्रेड नहीं है वो क्या करें।
गुड आफ्टरनून डिम्पी जी और सारे दर्शकों भी वेरी गुड आफ्टरनून। तो आपने एक बात बहुत अच्छी uh, बताई है कि ये nifty bank nifty देखे तो कहीं नहीं जा रहा है। पिछले uh, पूरे uh, एक हफ्ते से दस दिन से एक रेंज में एक सीमित दायरे के अंदर ट्रेड कर रहे हैं, बट stock स्पेसिफिक एक्शन बहुत बढ़िया चल रही है।
बट हम इंडेक्स की बात जरूर करेंगे। तो पहले nifty की बात करते हैं। तो nifty फिलहाल अभी bank nifty की वजह से थोड़ा nifty भी रुका हुआ है, लेकिन nifty का जो डेटा आ रहा है सारा काफी पॉजिटिव है और मेरे हिसाब से ऊपर के तरफ अगर 22,600 के ऊपर इंट्राडे में भी मूव दे देता है तो ऊपर के तरफ बाईस सात सौ पचास से आठ सौ की रेंज फिर से रीटेस्ट हो सकती है। नीचे सपोर्ट बहुत अच्छा बना हुआ है बाईस चार सौ पे, तो जिन्होंने नीचे बाईस दो सौ, तीन सौ या चार सौ पे खरीदारी की है वो होल्ड रखिएगा। ऊपर के तरफ 600 का लेवल आता है तो वहां पे आप आधी क्वांटिटी आप बुक कर सकते हैं और बाकी का, बाकी की क्वांटिटी आप साढ़े सात सौ के लिए होल्ड रखिएगा। ये मंथ एंड तक nifty हमें ऊपर 750 से 800 के रेंज में दिखनी चाहिए और नीचे की तरफ हमें अभी स्टॉप लॉस यहाँ से लगाना है बाईस तीन सौ का। अब बात करते हैं bank nifty की। तो bank nifty एक बहुत ही सीमित दायरे में ट्रेड कर रहा है, 47,500 से 48,300 के रेंज में। इंट्राडे वोलेटिलिटी हमें काफी दिखती है, लेकिन डेटा भी थोड़ा सा कमजोर आ रहा है bank nifty की, के लिए। तो इनमें अब एक इम्पोर्टेंट जो सपोर्ट लेवल है, अगर हम ट्रेंड लाइन खींचे नीचे 44,400 के लेवल के जो लो बना था पिछले कुछ महीनों के पहले, वहां से लेकर के अभी रिसेंट लो जो बना था वो अगर ट्रेंड लाइन खींचे तो उसका अभी जो राइजिंग स्लोपिंग चैनल है, लेकिन उसका जो सपोर्ट आ रहा है नीचे 47,500 पे है। तो 47,500 से नीचे अगर टूटता है तो कमजोरी है, नहीं तो ऊपर के तरफ 48,300 को पार करना बहुत जरूरी है इंट्राडे में, या क्लोजिंग बेसिस पे 48,250 के ऊपर बंद रहना जरूरी है। जब तक ये दो चीजें नहीं होती है, नीचे 47,500 का लेवल नहीं टूटता है और ऊपर 48,250 के ऊपर बंद नहीं देता है, तब तक मेरे हिसाब से ये रेंज बाउंड ट्रेडिंग जो है वो कंटिन्यू रहेगी। लेकिन हमें बायस फिलहाल अभी bank nifty में बनता ही नहीं है, ना पॉजिटिव ना नेगेटिव, तो ट्रेड ना बनाए bank nifty में, आप nifty के साथ चलिएगा, nifty में ज्यादा स्कोप है ऊपर चलने का।
ठीक है, nifty के अंदर ज़्यादा स्कोप है, bank nifty को थोड़ा छोड़ना होगा। आज सुबह हमने अवनी यही बात हमने अपने ओपनिंग नोट में भी कही थी कि आज अगर जिसको भी एक्सपेरिमेंट करने हो वो nifty के साथ करे, bank nifty के साथ ना करे। ये जो अड़तालीस हज़ार दो सौ पचास का लेवल आपको <clears throat> अवनी बता रही है ना, ये एक्चुअली बीस दिन का मूविंग एवरेज है। जब तक ये पार नहीं होगा, ये देखो ये तेज़ी और पुल बैक में भी ये लेवल पार नहीं हुआ, सब कुछ हो गया अब nifty के अंदर, सारे एवरेजेस पार हुई, बट अड़तालीस दो सौ पचास पार नहीं हुआ। ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, जब तक ये पार नहीं होगा तब तक चलेगा नहीं। और दूसरा सैंतालीस पाँच सौ आपको इसलिए बता रही है क्योंकि बॉटम बनाने का काम करेगा। या तो आप ब्रेकआउट पे लो या तो बॉटम पे लो। ये बीच में जो ट्रेड लेंगे ना तो क्या होगा, 200 पॉइंट ऊपर 200 पॉइंट नीचे। अगर आप वॉलेटिलिटी नहीं झेल पाए तो आप गलत फैसला लेके सौदे काटोगे। तो इसलिए अवनी ने ये कहा है कि bank nifty को छोड़ दो, nifty के अंदर ज़्यादा क्लैरिटी है, चल सकता है, प्रोबेबिलिटी हाई है, सपोर्ट अच्छे हैं, टारगेट साफ है, तो वहाँ पे आप एक्सपेरिमेंट करना। आगे बढ़ें, stocks की तरफ आ जाएं तो ताज़ा खरीदारी वाले शेयर जब आपकी स्क्रीन पर आएंगे।
दो शेयर हमने निकाले हैं आपके लिए जिस पे आपको ध्यान देना है। First is Marico and second is Lupin. आपको पता है डिफेंसिव शेयर्स का आज बोलबाला है और ये होना भी चाहिए। मार्केट के अंदर अगर सभी एग्रेसिव शेयर्स चलते रहेंगे तो इवेंट का मज़ा ख़त्म हो जाएगा, इसलिए डिफेंसिव का इस समय चलना बहुत ही कायदे का है, बहुत ही ठीक भी है। तो आप देखो कि मैरिको ढाई परसेंट ऊपर है, डाबर भी चल रहा है, एच यू एल भी चल रहा है, हाँ तो ये ठीक चल रहा है। दूसरा है ल्यूपिन, ये शेयर भी डिफेंसिव कम एग्रेसिव है, फार्मा के लिए एग्रेसिव है, सेक्टर के हिसाब से डिफेंसिव है। एक बार अवनी दोनों चेक कर लो, ल्यूपिन और मैरिको।
जी डिम्पी जी, पहले मैरिको की बात करेंगे। तो मैरिको ने 7 मई को एक गैप अप ओपनिंग दिया था और उसके बाद में पिछले 10 हफ्तों से एक अच्छा कंसोलिडेशन दिखा है। तो इसका अभी अगर थोड़ा लॉन्ग टर्म चार्ट देखें तो ऊपर 607.7 का एक ऑल टाइम हाई है और उसके ऊपर अगर ये बंद दे देता है या इसके ऊपर ट्रेड भी अगर 15-20 मिनट तक कर पाता है, आप मान लीजिए 608 के ऊपर अगर ये ट्रेड कर पाता है तो ये एक फ्रेश ब्रेकआउट होगा और उसके जो वॉल्यूम्स काफी अच्छे हुए हैं तो मेरा मानना है कि ये ब्रेकआउट हो जाएगा। तो हम मैरिको में एक लॉन्ग पोजीशन बना के रख सकते हैं। ऊपर के तरफ इसका जो अगर ये ब्रेकआउट हो जाता है तो टारगेट बनता है ऊपर 750 का और नीचे स्टॉप लॉस लगाना होगा 585 का। तो मैरिको में लॉन्ग ट्रेड्स बना सकते हैं करंट लेवल पे और थोड़ा सा अगर डिप मिल जाता है 600 के करीबन तो वहां पे आप और ऐड कर सकते हैं।
हम्म, तो ये मैरिको के अंदर एक आप अच्छा ट्रेड आपको मिल गया, लेवल्स आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगे, आप नोटिस कर लीजिएगा।
अगला stock है लुपिन। तो
हम्म, हाँ मैम, पहले एक बार मैरिको क्लियर कर दें, 608 पे आपको और प्लस होगा तो और चलेगा, 650 होगा। और मेरे को लग रहा है एक दो दिन थोड़ा मोमेंटम बना के रखे गए ये शेयर्स। पाँच पचासी का स्टॉप लॉस लगाइए, पहले से ले रखा है तो फिर ज़्यादा मत भरना, अगर पहले से ले रखा है तो। यस मैम, लुपिन पे आप कुछ कह रहे थे।
यस, तो लुपिन तो आज मेरे ट्रेडिंग रिकमेंडेशन में भी है। लुपिन ने एक वीकली ब्रेकआउट दिया है 1690 के ऊपर और ये 15 हफ्तों का जो हाई बना है, पंद्रह पिछले 15 हफ्तों में जो जो हाई बना है उसके ऊपर आज ये stock निकल चुका है। तो ये कंसोलिडेशन 15 हफ्तों के कंसोलिडेशन के बाद अगर ब्रेकआउट आता है और उसमें भी जो डेटा भी काफी पॉजिटिव आ रहा है, फ्यूचर्स में भी ओपन इंटरेस्ट एडिशन दिख रहा है हमें लॉन्ग साइड पे 4.5% का, तो ये बिल्कुल एक तेजी का रुख बना चुका है, ब्रेकआउट ट्रेड है। तो 1715 के करीबन अभी चल रहा है। अगर थोड़ा सा डिप मिलता है 1700 तक तो वहां तक भी हम ऐड कर सकते हैं। इस stock को आप एक्यूमुलेट करिए यहाँ से 1700 लेवल तक के डिप तक, और ऊपर की तरफ इसका टारगेट रहेगा 1870 का और स्टॉप लॉस लगाना है 1660 का। तो ये एक थोड़ा सा पोजिशनल ट्रेड रहेगा, बहुत ज्यादा नहीं, ये ब्रेकआउट आ जाना चाहिए तुरंत, बट एक थोड़ा सा आपको 15 से 20 दिन इस stock के लिए देने पड़ेंगे। तो लॉन्ग पोजीशन लुपिन में बिल्कुल बना के रखनी है।
तो ये एक ट्रेड आपके लिए हो जाएगा, तो आप इस पर भी ध्यान रखिएगा। ल्यूपिन का ट्रेड भी आपकी लिस्ट में यहाँ पे ध्यान रखने वाला होगा। ठीक जी, दो सौदे हमने आपको मोटा मोटी बता दिए, ल्यूपिन हो गया और साथ ही साथ आपने जो पहला ट्रेड देखा वो भी आपने नोटिस कर लिया होगा मैरिको का। शॉर्ट कवरिंग के दो सौदे हैं, अवनी जरा चेक करना, फर्स्ट इज टाटा पावर, दूसरा है लॉरस लैब।
जी, टाटा पावर में थोड़ा सा मोमेंटम कम है, वॉल्यूम्स कम है, शॉर्ट कवरिंग हो रही है, लेकिन इसमें जो रफ्तार होगी stock में वो 460 के लेवल के ऊपर ही होगी, तो इसको फिलहाल अवॉइड करेंगे, लेकिन 460 का लेवल अगर निकलता है तो इसमें खरीदारी के मौके ढूंढ सकते हैं। फिलहाल मोमेंटम बहुत स्लो है, तो एक स्लो मोमेंटम वाले stocks इस मार्केट में फिलहाल नहीं करनी चाहिए।
अच्छा ठीक है, और जो दूसरा शेयर है जरा उसको भी आप चेक कर लोगे, लॉरस लैब।
जी, लॉरस लैब्स में ऊपर का जो रेजिस्टेंस है 470 का है। मेरा मानना है कि इसमें भी वॉल्यूम एक्टिविटी बहुत कम है, बट ओवरऑल स्ट्रक्चर इसका पॉजिटिव है। जब तक ये short term moving averages price action को सपोर्ट कर रहे हैं, मेरे हिसाब से ये धीरे धीरे ऊपर चलते रहेगा। तो यहाँ पे हम लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं। ऊपर की तरफ इसका टारगेट रहेगा 490 का और इसमें स्टॉप लॉस हमें लगाना है 435 का।
ठीक है जी, तो ये आपके लिए एक ट्रेड हो गया लॉरस लैब का भी। कुल मिला के आपको सेलेक्टिव ट्रेड मिल रहे हैं। मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा आपसे, जहां पर आपको स्ट्रेंथ ज़्यादा अच्छी लग रही है, जहां पे पावर ज़्यादा अच्छी लग रही है, देखो शॉर्ट कवरिंग क्या होता है, शॉर्ट कवर्ड हो जाते हैं, बाद में ख़त्म हो जाते हैं, इनमें पावर कम होती है। लॉन्ग में पोजीशंस अच्छी होती है, डेलिबरेटली खरीद रहे होते हैं लोग, पावर ज़्यादा अच्छी है। मैरिको का आप टारगेट देखो 650 का मिला हुआ है, लुपिन का एकोमुलेशन जोन है 1700, तो यहाँ पे आपको टारगेट बड़े मिले हैं। जैसे टाटा पावर आओगे वो तो अवॉइड ही हो गया। फिर लॉरस लैब के बारे में मैम ने जिक्र किया, लेकिन लॉरस लैब भी शॉर्ट कवरिंग का कैंडिडेट है। तो अगर मैं चार शेयर देखूं तो मेरी भी पहले दो प्रेफरेंस वहीं आके रुक रही हैं जो पहले फ्रेश लॉन्ग वाली पोजीशंस बनी हुई हैं। अगर अच्छा देखिए बाजार nifty आ गया पचास पॉइंट ऊपर, तो इस nifty के अंदर तो कोई प्रॉब्लम थी नहीं, थोड़ा बहुत नीचे आता था उसको रिकवर कर लेता है, लेकिन प्रॉब्लम है bank nifty के अंदर। तो अगर आप bank nifty चेक करेंगे तो आपको वहाँ पे क्लियरली दिखेगा, वहाँ पे थोड़ा स्ट्रगल हो रहा है bank nifty के अंदर। उम्मीद करते हैं bank nifty भी रिकवर कर जाएगा, बट उसको थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। ठीक है जी, मंदी के सौदे चेक कर लें, तेज़ी वाले सौदे सभी आपने नोट कर लिए होंगे, लेके आइए फ्रेश शॉर्ट्स।
जिन शेयर्स के अंदर आज बिकवाली हो रही है उसमें पहला शेयर है गेल, दूसरा है मैक्स फाइनेंशियल। एक बार ज़रा गेल और मैक्स फाइनेंशियल चेक कर लेंगे अवनी, दोनों शेयर्स थोड़े वीक हैं, कल भी वीक था इनफैक्ट गेल तो।
जी बिल्कुल, गेल में दो दिन से काफी वीकनेस दिख रही है और मेरे हिसाब से ये वीकनेस थोड़ी कंटिन्यू होनी चाहिए नीचे 193 के लेवल तक। 193 का लेवल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो 20 दिन का, 50 दिन का moving average, exponential moving average support है और पिछले सारे जो मूव्स हुए थे उनमें 50 दिन के मूविंग एवरेज से ये stock ने रिवर्स किया है। तो डाउनसाइड 193 तक है और ऊपर के तरफ इसका जो रेजिस्टेंस अब बन चुका है 210 पे। तो मेरे हिसाब से अभी ये fifty fifty chances, fifty fifty risk reward ratio है दोनों बाजू, तो फिलहाल ये अवॉइड करें। अगर ये 193 पे आता है तो वहां पे हम खरीदारी के मौके ढूंढेंगे, बट फिलहाल यहाँ से शॉर्ट नहीं करेंगे।
ठीक है, शॉर्ट नहीं करोगे आप तो खरीदारी के मौके ढूंढोगे लास्ट में आके। मैक्स फाइनेंशियल को छोड़ दे मैम?
जी, मैक्स फाइनेंशियल बिल्कुल अवॉइड कैटेगरी में है फिलहाल। इसमें ना तो कोई तेजी के मौके ढूंढ रहे, ढूंढ पाएंगे हम, ना ही कोई मंदी का बड़ा संकेत नहीं है, तो इसको अवॉइड करेंगे।
ठीक है, इसको अवॉइड की कैटेगरी में डाल देते हैं। तो मैक्स फाइनेंशियल अवॉइड है, दूसरा शेयर हमने गेल पूछा वो भी अवॉइड है। अब तक हमको ताज़ा बिकवाली में से कोई भी सौदे नहीं मिले। एक काम करते हैं, अवनी के हम ट्रेडिंग कॉल्स ले लेते हैं, फिर मौका लगेगा तो अनवाइंडिंग के दो शेयर पता करेंगे। पहले अवनी आप अपने ट्रेडिंग कॉल्स बता दीजिए प्लीज़।
जी, तो मेरा पहला ट्रेडिंग कॉल रहेगा हिंडाल्को में। तो हिंडाल्को में हमने देखा है कि 660 के ऊपर एक ब्रेकआउट देखने मिला है और कंटिन्यूसली पिछले तीन चार दिन से लॉन्ग एडिशन हो रहा है फ्यूचर्स में, करीबन डेढ़ दो परसेंट का लॉन्ग एडिशन रोज के रोज हो रहा है पिछले तीन चार दिनों से। एंड जून सीरीज में एक बहुत अच्छी बात हो रही है कि 700 के कॉल में हमें खरीदारी दिख रही है और ये खरीदारी है ये हम बोल सकते हैं क्योंकि 700 की कॉल में जून सीरीज की आईवीज भी बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो इसमें बाइंग नजर आ रही है। तो और मेरा मानना है कि ये जो ब्रेकआउट आया है 660 पे, उसका कल एक हाई किया था ऑलमोस्ट 700 तक और फिर आज ये थोड़ा सा रिट्रेस भी कर चुका है। तो ये अच्छी बात है कि एक लगातार नहीं चल रहा है, थोड़ा सा कंसोलिडेट भी करता है बीच में। तो हिंडाल्को को हम एक्यूमुलेट करेंगे 680 से 685 के रेंज में। आ, मेरे हिसाब से जून सीरीज में इसको भी थोड़ा सा समय देना पड़ेगा। आ, करीबन जून फर्स्ट वीक के अंदर अंदर इसमें 730 का टारगेट बनता है ऊपर के तरफ और स्टॉप लॉस लगाना है 660 का। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत ही अच्छा है। और सेकंड stock जैसे ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं लुपिन में, तो लुपिन 1700 से 1715 के रेंज में एक्यूमुलेट करना है, ऊपर 1870 का इसका टारगेट रहेगा और 1660 का स्टॉप लॉस लगाना है।
ठीक है, एक शेयर तो आपका हमारे साथ मैच ही कर गया ल्यूपिन, दूसरा शेयर आपने दे दिया हिंडाल्को। देखिए मेटल्स के अंदर जो तेज़ी आ रही है वो अपने आप में बहुत ही ध्यान देने वाली है और उसका फ़ायदा भी उठाइए। वेदांता, हिंडाल्को, हिंदुस्तान जिंक, कॉपर, आप कोई भी शेयर चेक कर लो ना इस तरह का मेटल्स का, आपको दिख जाएगा हफ्ते भर के अंदर का रिटर्न क्या शानदार दिया उन्होंने। तो इनमें स्ट्रक्चरली मूव है, साइकिल का बड़ा मूव आ रहा है। हिंडाल्को का बेनिफिट लीजिए। दूसरा शेयर है ल्यूपिन का, वो आप ट्रेड देख सकते हैं। इसके अलावा जो शेयर हमने थोड़े बहुत और आपके सामने ढूंढे हैं या पूछे हैं अवनी से, आप उसका फ़ायदा लीजिए। देखिए वॉलेटिलिटी अपने चरम पर है, 22% के आसपास चल रहा है विक्स अभी भी 22 पॉइंट के आसपास। <clears throat> थोड़ा जो भी काम करे कम वॉल्यूम के साथ काम करे तो ये एक ट्रेड बनते हैं। जल्दी से अपनी दो शेयर मेरे को और पता करने, जरा देख के आप बता दो। अनवाइंडिंग के शेयर्स हैं, अभी मंदी के शेयर हमको कोई मिल नहीं रहे थे इसलिए पूछ रहा हूँ। L N T finance holding के नाम से कंपनी है, दूसरा हीरो मोटोकॉर्प।
सो एल एन टी फाइनेंस में भी पिछले तीन दिनों से काफी कमजोरी हमें दिखाई पड़ रही है और मेरे हिसाब से ये नीचे करीबन एक सौ इक्यावन तक आ सकता है stock. तो एक, एक सौ इक्यावन के तरफ आता है तब वहां पे खरीदारी के मौके ढूंढ सकते हैं। स्टॉप लॉस अच्छा, मतलब एक रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा हो जाएगा। नीचे स्टॉप लॉस रहेगा 149 का, सिर्फ दो रुपए का स्टॉप लॉस रहेगा और उसमें उछाल ऊपर की तरफ आ सकता है 160 तक। तो एक सौ इक्यावन पे बाय बनता है, फिलहाल नो ट्रेडिंग जोन में है।
ठीक है अवनी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आज आपने टाइम निकाला। ये एल एन टी फाइनेंस के अंदर कुछ कंडीशनल ट्रेड आपको मिल गया है। मैं सौदे ज़्यादा लूँगा नहीं और मैं भी चाहूँगा कि आपके पास सौदे थोड़े ज़्यादा होने चाहिए, तो आप इसी का ही बेनिफिट उठाइए जो stocks के अंदर आज डिस्कस हुए हैं। अवनी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच आज समय देने के लिए। 300 पॉइंट की गिरावट और 30 पॉइंट की बढ़त, ये रेशियो चल रही है nifty के अंदर और bank nifty के अंदर। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच आज कार्यक्रम का हिस्सा बनने के लिए। नमस्कार।